दोस्तों, जय माता की राधे राधे आप सभी को। तो मैं अपने माता रानी के लिए सुंदर सा घाघरा बनाई हूँ और ऑर्गेन्जा फैब्रिक का ये बनाई हूँ। बहुत सुंदर ये घाघरा लग रहा है। तो ये देखिए, मैंने माता रानी का ये श्रृंगार की हूँ दिवाली का और राधा कृष्णा सभी के लिए मैं बनाई हूँ। ये बहुत ही सुंदर लग रहा है। इसका जैसे कि ये घाघरा का जो फुगा फुगा रहता है, ऐसे लगता है केन केन लगा है, तो बहुत ही सुंदर लगता है। तो ये इसका मटेरियल थोड़ा सा वो टीसू जैसा होता है, तो इसको आप अस्तर चिपका के नहीं बना सकते हैं, तो इसको अलग तरीके से थोड़ा सा बाहर से अस्तर लगाना रहता है। तो चलिए मैं घाघरा बताती हूँ मैंने कैसे बनाई हूँ। तो देखिए, मैंने मेरी माता रानी को साढ़े आठ इंच का घाघरा मतलब चौड़ाई लगता है और लंबाई मैंने तीस पैंतीस जितना आपको घेर डालना है उस हिसाब से आप कपड़े को कट कर लीजिए। अभी मैंने दोनों साइड से किनारी फोल्ड कर दी और नीचे का फोल्ड कर ली हूँ इस तरह से। इसको ना साथों साथ अस्तर नहीं चिपकाएंगे, अलग से लगाएंगे, क्योंकि ये ना उठा उठा सा रहता है, इसके लिए अलग से मैं इसका लगा रही हूँ। तो देखिए यहाँ पे ये मेरा इस तरह से फोल्ड करके हो गया। अब ये मैंने रानी और गोल्डन कलर का लेस है, इसको मैं इस तरह से दो तरीके से लगाऊंगी, एक ऊपर लगा दी और एक नीचे। तो दो तरह से ऐसे लगाने से ऐसे लगता है कि डबल फ्रील का ये घाघरा है बनाने। यहाँ पे अब मैं प्लेट लगा रही हूँ। प्लेट को देखिए मैं तीन तीन चार चार प्लेट एक साथ में रख के फिर दाब उठा के दबा के इस तरह से मैं इस पर प्लेट लगा रही हूँ, क्योंकि इसका जो कपड़े का लंबाई है ना काफ़ी लंबा है और कमर पाँच इंच रखना है, तो इसके लिए एकदम पास पास एक के ऊपर एक चढ़ा के प्लेट लगाना पड़ता है। तो घेर मुझे ज़्यादा चाहिए। अभी लगा के हो गया तो इसको ऐसे कपड़े निचोड़ते हैं, इस तरह से मैंने निचोड़ के मोड़ दी। तो इस तरह से देखिए बन के तैयार हुए। इस पर मैं अभी एक और सिलाई लगा दूंगी मजबूत करके कि मतलब मेरा फाइनल हो गया है। और जो एक्स्ट्रा रहेगा ऊपर से कट कर लेंगे। तो इस तरह से अभी मैं, आप चाहो तो ना ज़्यादा उठा लग रहा है तो एक ऐसी कच्ची सिलाई लगा लो, सारे प्लेट को पकड़ के इस तरह से दबा के आप सिलाई लगा दो, क्योंकि ये काफ़ी फुगा फुगा सा जैसे रहता है, जैसे किन किन लगाने के बाद घाघरा उठा रहता है वैसे रहता है। तो ये मैं आपको खाली एक आइडिया बता रही हूँ दबाने के लिए, बाद में ये सिलाई खुल जाती है। इस तरह से भी आप चाहे तो लगा सकते हैं। तो देखिए अभी मैं कमर ले ली हूँ, कमर पाँच इंच है। तो ये जो कपड़ा है ये सेटन का कपड़ा है, इसको तीनों साइड से मैं मोड़ लूँगी और मोड़ने के बाद इसमें मैं प्लेट लगाऊंगी। इसको मैंने ना घाघरे का मेन फैब्रिक से दो इंच छोटा कट की हूँ। तो अभी देखिए मैं फोल्ड करूँगी किनारी। अब मैं प्लेट लगा रही हूँ। इसमें उतना पास पास प्लेट नहीं लगाएंगे और ना उतना बड़ा ये कपड़ा रहेगा, इससे उससे थोड़ा कम रहेगा। आप अपने हिसाब से ले सकते हो जितना बड़ा आपका घाघरा रहेगा। तो ऐसे देखिए प्लेट लगा लूँगी, जितना उसका कमर है ना मेन फैब्रिक का उतना इसका प्लेट में लगा लूँगी। अगर एक दो आगे पीछे हो गया तो आप खोल के उस टाइम पे भी एडजस्ट कर सकते हैं। तो इस तरह से देखिए मेरा पाँच इंच का है जो माता रानी का वो अष्टभुजा है ना, तो सामने से ही उनका घाघरा रहता है। तो देखिए ये इसका घेर तैयार हो गया। अब इसके ऊपर मैं इसके ऊपर रख लूँगी और रखने के बाद इस तरह से पकड़ के दोनों पे मैं पहले सिलाई लगा लूँगी। देखिए यहाँ से ये दोनों पकड़ के मेरा सिलाई लगा के हो गया। अभी एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा जो धागा वगैरह है सब मैं कट करके अच्छे से क्लीन कर लूँगी। क्लीन करने के बाद आप चाहें तो ऐसे ही छोड़ सकते हैं, लेकिन मैं ऐसे नहीं छोड़ूंगी, साइड से अस्तर निकल जाएगा।
तो देखिए इसको मैंने ऐसे मोड़ दे रही हूँ, बार बार ऐसे निचोड़ रही हूँ ना, तो ऐसे अच्छे से प्लेट के जैसा बैठ जाएगा। तो देखिए ये तैयार हो गया। अभी मैं ना साइड का जो दोनों अस्तर है और ये कपड़ा, इसको पकड़ के मैं एक सिलाई यहाँ से ऐसे लगा लूँगी, तो जहाँ मतलब आगे पीछे ना भागे, उसी पे सेट हो जाए। इस हिसाब से मैं दोनों तरफ का मैं ऐसे सिलाई लगा दूँगी। तो इसमें अगर आप चिपका के बनाएंगे ना तो अच्छा नहीं लगेगा, इस तरह से बनाएंगे तो अच्छा लगता है। तो देखिए यहाँ पे मैंने ना दोनों तरफ से इस तरह से सिलाई लगा दी। अब जो जहाँ पे इसका ना देखो किनारे पे जो रहता है ना प्लेन कपड़ा रहता है, उसी का मैं कमर पट्टी लगाऊंगी। तो देखिए मैं दो इंच के करीब मैं कपड़ा डेढ़ इंच सॉरी कट की थी। अब इसको मैं दोनों साइड थोड़ा थोड़ा छोड़ दी बांधने के लिए और बीच में रख के इस तरह से सिलाई लगा दी हूँ, क्योंकि मैं पीछे ले जाके बांधने के लिए रस्सी चाहिए। तो देखिए यहाँ पे ऐसे की हूँ। अब इस तरह से ऐसे फोल्ड करेंगे, फिर ऐसे फोल्ड करेंगे, फिर तीसरी बार फोल्ड करेंगे। फोल्ड करके इसके ऊपर से सिलाई लगा के ऐसे पूरा लास्ट तक लगा देंगे। तो देखिए इस तरह से ये बन के तैयार हो जाएगा। तो इस तरह से आप कौन सी भी साइज़ को अपने भगवान जी को भी बनाना चाहें तो बहुत ही आराम से बना सकते हैं। और इसमें बिल्कुल बजट ज़्यादा नहीं जाता, थोड़े से पैसे खर्चे करके बन जाते हैं और अपने हाथ से बना के पहनाते हैं तो बहुत अच्छा भी लगता है। तो अगर आपको थोड़ा भी वीडियो पसंद आएगा तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, बेल आइकन दबाना ना भूलना। जय माता की, राधे राधे आप सभी।